Dear students, welcome to my YouTube channel. Dear students, MassSpectrometry आज हमारा पांचवा लेक्चर है जिसमें हम डिफरेंट आयोनाइजेशन मेथड स्टार्ट करने वाले हैं और आयोनाइजेशन मेथड्स हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि आयोनाइजेशन जो मेथड हैं दो तरह के हैं, सॉफ्ट और हार्ड। ये जो आज हम आयोनाइजेशन टेक्निक या मेथड डिस्कस करने वाले हैं ये हार्ड टेक्निक है जिसको Electron Ionization या इलेक्ट्रॉन बम्बार्डमेंट आयोनाइजेशन कहते हैं। इसको हार्ड आयोनाइजेशन टेक्निक इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर हम high energy beam of electron use करते हैं जिससे बहुत ज्यादा फ्रेगमेंटेशन पॉसिबल है। अब Electron Ionization जो हमारे पास टेक्निक है इसमें किस तरह की इंस्ट्रूमेंटेशन होती है। सबसे पहले इसमें हमारे पास आयोनाइजेशन चैम्बर है। इस चैम्बर में यहाँ से जो सैंपल है वो इन होता है, यानी ये सैंपल इनलेट सिस्टम है। इस साइड से यहाँ पर सैंपल आ रहा है और फिर ये आयोनाइजेशन चैम्बर में पहुंच रहा है। Sample introduction टेक्निक्स हम पहले ही पढ़ चुके हैं गैसेस के लिए, वोलाटाइल लिक्विड सॉलिड के लिए, नॉन वोलाटाइल जो कंपाउंड्स हैं और लेस वोलाटाइल, सब के लिए हमने डिफरेंट मेथड्स पढ़ रखे हैं। फिर हमने तब भी मेथड पढ़े थे कि जब MassSpectrometry किसी और टेक्निक के साथ कपल हो जाती है, जैसे जीसीएमएस, जैसे एचपीएलसी एमएस वगैरह। तो यहाँ पर ये सैंपल इनलेट सिस्टम है, सैंपल पहुंच गया है आयोनाइजेशन चैम्बर में। आयोनाइजेशन चैम्बर में ये हमारे पास फिलामेंट है, टंगस्टन का फिलामेंट है। इसको हम हीट करते हैं इलेक्ट्रिक करंट से। This is heated tungsten filament. और जो हीटेड टंगस्टन फिलामेंट है यहां से आएगी बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। जब सैंपल यहां से एंटर होगा, इस साइड से सैंपल इन हो रहा है आयोनाइजेशन चैम्बर में। फॉर एग्जांपल हमारे पास है मॉलिक्यूल एम, ये एंटर हो गया यहाँ पर आयोनाइजेशन चैम्बर में। अब MassSpectrometry में हम यूजुअली ऑर्गेनिक कंपाउंड डिस्कस करते हैं और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की जो आयोनाइजेशन एनर्जी होती है, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड का आयोनाइजेशन पोटेंशियल होता है, वो 8 से लेकर 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के दरमियान होता है। यानी इस रेंज में सारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल आयोनाइज हो जाते हैं।
अब जब सैंपल यहां पर आता है, इस पर high energy beam of electron fall करती है। अब अगर तो हम इतनी एनर्जी वाली बीम यूज करें तो फिर कुछ मॉलिक्यूल आयोनाइज हो जाएंगे, कुछ नहीं होंगे, और फिर फ्रेगमेंटेशन भी नहीं होंगी, फिर इतने आयंस भी नहीं बनेंगे जो कि सफिशिएंट हों हमारे एनालिसिस के लिए। तो हम फिर क्या करते हैं, हम रूटीन में 50 टू 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जो इलेक्ट्रॉन बीम है वो यूज करते हैं। और इसमें भी ज्यादातर जो है, जो स्टैंडर्ड है हमारे पास, वो 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक्चुअली ये जो 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाली एनर्जी बीम है, इससे बनने वाले जो फ्रेगमेंट्स होते हैं वो रिप्रोड्यूसेबल होते हैं, और वो जो हमारी लाइब्रेरीज हैं MassSpectrometer की, जहां पर बहुत ज्यादा कंपाउंड्स का डाटा है, इनके रिजल्ट इजीली कंपेरेबल हो जाते हैं उन लाइब्रेरीज के साथ। तो स्टैंडर्ड 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। अब ये beam of electron 70 electron volt जो एक्चुअली होता क्या है, यहाँ पर ग्रिड्स होते हैं डिफरेंट। फॉर एग्जांपल ये एक ग्रिड है पॉजिटिव वाला और फिर दूसरा ग्रिड है पॉजिटिव वाला, यहाँ पर भी एक ग्रिड है और फिर नीचे एक और ग्रिड है। इन ग्रिड्स का जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, दोनों पर पॉजिटिव चार्ज है, जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। यहाँ पर 70 वोल्ट का डिफरेंस होता है, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन बीम है उसकी एनर्जी भी 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगी। 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जब इलेक्ट्रॉन बीम एम, जब इसके ऊपर 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो फॉल करेगी तो इसका बन जाएगा रेडिकल कैटाइन, रेडिकल कैटाइन बनेगा, प्लस एक इलेक्ट्रॉन जो बीम से स्ट्राइक किया था और एक इस मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन भी निकल जाएगा। क्योंकि इसकी एनर्जी ज्यादा है, 8 टू 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती तो फिर तो फर्दर फ्रेगमेंटेशन ना होती, सिर्फ आयोनाइजेशन होती। अब ये फर्दर जो है ये फ्रेगमेंट बना देता है, जिसमें फ्रेगमेंट हो सकता है ए प्लस है या बी प्लस है या सी प्लस है, तो मॉलिक्यूल के नेक्स्ट फ्रेगमेंट बन जाते हैं। तो यहाँ पर ये जो आयोनाइजेशन चैम्बर है, यहाँ पर हीटेड टंगस्टन फिलामेंट से इलेक्ट्रॉन बीम आ रही है 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, जो सैंपल को आयोनाइज करवाती है और फिर इसके फ्रेगमेंट्स बना देती है। ये जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन बीम आ रही है, इस इलेक्ट्रॉन बीम को हम कैप्चर कर लेते हैं एनोड पर, जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है। ये जो इलेक्ट्रॉन बीम है इसको कैप्चर कर लेते हैं।
इसके अलावा जो अनआयोनाइज्ड मॉलिक्यूल रह जाते हैं, ऐसे मॉलिक्यूल जिन पर कोई चार्ज नहीं होता, हम उनको यहाँ से वैक्यूम पंप से निकाल लेते हैं। यानी इलेक्ट्रॉन बीम के लिए और नेगेटिव आयंस के लिए हम यूज कर लेते हैं एनोड, या हम इसके लिए सेपरेट एक रिपेलर भी यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाए, अगर ये जो रिपेलर है इस पर पॉजिटिव चार्ज होगा तो ये क्या करेगा, ये रिपेल करेगा और ये नेगेटिव आयंस को अपनी तरफ खींच लेगा। यानी इलेक्ट्रॉन बीम को एनोड पकड़ लेगा, रिपेलर पकड़ लेगा नेगेटिव आयंस को, और पॉजिटिव को रिपेल करके स्पीड अप करने की कोशिश करेगा, उनको आयोनाइजेशन चैम्बर में धकेल देगा रिपेलर। रिपेलर पॉजिटिव आयन को आयोनाइजेशन चैम्बर में रिपेल करेगा, डायरेक्ट करेगा, नेगेटिव आयन को एब्जॉर्ब कर लेगा, बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन को पकड़ लेगा एनोड, और जो अनआयोनाइज मॉलिक्यूल होंगे वो वैक्यूम पंप से यहां से निकाल लिए जाएंगे। फिर हम अप्लाई करते हैं, जब सैंपल आ जाता है आयोनाइजेशन चैम्बर से आगे आ जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड, एक्सेलरेटिंग प्लेट्स आ जाती हैं जिनका जो पोटेंशियल यहाँ पर डिफरेंस है वो up to almost ten kilo volt रखा जाता है। बाद बुक्स में वन टू एट, कुछ में एट टू टेन लिखा होता है। तो बहरहाल ये आठ हजार वोल्ट तक यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस हो सकता है, एट थाउजेंड वोल्ट या एट किलो वोल्ट तक। यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, नेक्स्ट प्लेट पर नेगेटिव चार्ज ज्यादा होगा, उससे नेक्स्ट प्लेट पर भी नेगेटिव चार्ज, यानी यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होता जाएगा। यानी ये नेगेटिव है तो यहाँ नेगेटिव चार्ज और ज्यादा और इस प्लेट पर नेगेटिव चार्ज और ज्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस है एट थाउजेंड वोल्ट का या एट किलो वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, जिसकी वजह से यहाँ पर आइंस एक्सेलरेट होते चले जाते हैं। और फिर इन आइंस को हम एक स्लिट या यहाँ पर हमारे पास फाइन होल है, एक स्लिट में से पास करवाते हैं टू जनरेट अ बीम, और फिर इसको फाइनली यहाँ पर एनालाइजर में भेज देते हैं। तो ये है chemical sorry electron ionization, electron bombardment ionization technique, जिसमें हम हीटेड टंगस्टन फिलामेंट से 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है उसकी इलेक्ट्रॉन बीम यूज करते हुए आयोनाइज करवा लेते हैं। इस टेक्निक की एडवांटेज क्या है, ये इनएक्सपेंसिव टेक्निक है और इसका जो हार्डवेयर है सारा वो रोबस्ट रोबस्ट है, यानी बहुत अच्छा स्ट्रेंथ वाला जो है वो ये हार्डवेयर है रोबस्ट।
इसके साथ साथ फ्रेगमेंटेशन जो है रिप्रोड्यूसेबल है। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाली हम इलेक्ट्रॉन बीम यूज करते हैं उसके रिजल्ट रिप्रोड्यूसेबल हैं, और हमारी जो लाइब्रेरी है Electron Ionization Mass Spectrometer में जो डेटा अवेलेबल है मिलियंस ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का, हम जो फ्रेगमेंट्स बनते हैं उनको उनके साथ कंपेयर करके स्ट्रक्चर निकाल सकते हैं, यानी रिजल्ट्स रिप्रोड्यूसेबल है और फिर लाइब्रेरी के साथ कंपेयरेबल भी है जब आप 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी बीम यूज कर रहे होते हैं, इलेक्ट्रॉन बीम। Disadvantage क्या है? ऐसे कंपाउंड जो इजीली फ्रेगमेंट कर जाते हैं, जिनकी फ्रेगमेंटेशन बहुत इजी है, उनकी मॉलिक्यूलर आयन पीक नहीं आती, यानी मॉलिक्यूलर आयन पीक अपीयर ही नहीं होगी, मॉलिक्यूलर आयन पीक इतनी अनस्टेबल होगी उनकी कि फौरन उसके फ्रेगमेंट बन जाएंगे। तो एक तो ये डिसएडवांटेज है कि मॉलिक्यूलर आयन पीक फौरन फ्रेगमेंट में कन्वर्ट हो जाती है, मॉलिक्यूलर मैस वाली पीक अपीयर नहीं होती, फ्रेगमेंट अपीयर हो जाते हैं, ये डिसएडवांटेज है। दूसरा डिसएडवांटेज है कि चूंकि वोलाटाइल कंपाउंड के लिए यूज होती है, हमें उसको गैसियस फेज में चेंज करना है, हमें मॉलिक्यूल को वेपर स्टेट में चेंज करना है, फिर जाके आयोनाइजेशन होती है। तो ऐसे मॉलिक्यूल जो वोलाटाइल नहीं होते, नॉन वोलाटाइल हैं, जिनका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ज्यादा होता है, जैसा कि बायोमोलिक्यूल्स हैं, प्रोटीन्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, न्यूक्लिक एसिड वगैरह हैं, तो ऐसे कंपाउंड्स को आप आयोनाइज नहीं कर सकता, गैसियस फेज में चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन बीम से आयोनाइज नहीं कर सकते, और इलेक्ट्रॉन बीम से आयोनाइज नहीं कर सकते तो आप इस मेथड से उनको एनालाइज भी नहीं कर सकते। ये है Electron Ionization technique, इसके एडवांटेज और Disadvantages. नेक्स्ट लेक्चर में हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे chemical ionization technique. Thank you very much.